सो गाइस, आप सभी लोगों को पता होगा कि जो कंप्यूटर होता है उसके अंदर हम बड़ी ही आसानी से उसकी जो रैम होती है उसको इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप लोगों ने यदि कंप्यूटर के मदरबोर्ड को देखा होगा तो वहाँ पर हमको बहुत सारे रैम के स्लॉट देखने को मिलते हैं, जिनको कि डिम बोला जाता है। बहुत सारे डिम स्लॉट देखने को मिलते हैं। यहाँ पर दोस्तों इसका मतलब ये है कि हम अपने कंप्यूटर में यहाँ पर एक्स्ट्रा रैम की स्टिक लगा सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों हम बात करके यदि हम अपने कंप्यूटर में सपोज दो रैम का यूज़ करने वाले हैं तो यहाँ पर हमारे दिमाग में एक सवाल आता है कि क्या ये दोनों रैम का साइज सेम होना चाहिए या फिर अनइक्वल साइज की रैम भी हम यूज़ कर सकते हैं, और साथ ही साथ क्या हम जो दोनों रैम लगा रहे हैं वो दोनों सेम ब्रांड की होना चाहिए या फिर अलग अलग ब्रांड की भी रैम हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आज की वीडियो में इस बारे में बात करने वाले हैं। आपको दोस्तों जानना है तो वीडियो के एंड तक जरूर से देखिए, और साथ ही दोस्तों यदि आपको मेरे चैनल कंटेंट पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके सामने बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएंगी। तो बिना किसी देरी के let's get straight to the video. So guys, यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं रैम की साइज़ की। क्या हम हमारे कंप्यूटर में दो अलग-अलग साइज की रैम को लगा के यूज़ कर सकते हैं? तो इसका आंसर दोस्तों डेफिनेटली आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्या आपको यूज़ करना चाहिए? तो इसका आंसर है आपको यूज़ नहीं करना चाहिए। जब भी आप अपने कंप्यूटर में दो रैम स्टिक का यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर आप इसी का ध्यान रखें कि दोनों यहाँ पर सेम साइज की होनी चाहिए। अब यहाँ पर दोस्तों आप लोग ये बोलेंगे कि यदि हम यहाँ पर अलग-अलग साइज की रैम को लगाते हैं, सपोज एक चार जी बी की रैम है और एक आठ जी बी की रैम है, तो उनको हम लगाते हैं रैम स्लॉट में तो वो ईजिली वहाँ पर चलती है, हमको शो भी होता है। तो डेफिनेटली दोस्तों आप लगा देंगे अनइक्वल साइज की रैम, वहाँ पर वो लग भी जाएंगी, वहाँ पर आपका कंप्यूटर बूट भी हो जाएगा। अप्रॉक्स मतलब मेजॉरिटी केसेस में आपका कंप्यूटर बूट हो जाएगा, चालू हो जाएगा, और आप प्रॉपर्टीज़ के अंदर जाकर देखेंगे तो वहाँ पर आपको बारह जी बी रैम देखने को मिलेगी, नो डाउट देखने को मिलेगी। लेकिन यदि हम बात करें परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर दोस्तों आपको परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलेगी, परफॉर्मेंस डाउन ही हो जाएगी। अब दोस्तों आप लोग सोचेंगे कि यहाँ पर हमको बारह जी बी रैम देखने को मिल रही है, मतलब कि कंप्यूटर के अंदर जाकर देखते तो हमको रैम बढ़ी हुई देखने को मिल रही है, तो वहाँ पर परफॉर्मेंस डाउन क्यों होगी? दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि यदि यहाँ पर अनइक्वल साइज की रैम हम यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर दोनों रैम वहाँ पर बेटर परफॉर्मेंस नहीं दे पाएंगी। एक तो वो आपस में सही तरीके से सिंक नहीं रहेंगी, और दूसरा दोस्तों क्या होता है कि जो हमारा कंप्यूटर होता है उसकी मदरबोर्ड होती है उसके अंदर सीपीयू लगा होता है, और इस सीपीयू में इन मेमोरी को कंट्रोल करने के लिए, रैम को कंट्रोल करने के लिए एक मेमोरी कंट्रोलर होता है जो कि रैम को कंट्रोल करता है, उसमें डेटा को ट्रांसफ़र करता है। तो यहाँ पर दोस्तों यदि वहाँ पर दो रैम हमने लगाई हुई हैं जो कि अलग-अलग साइज की हैं, तो वहाँ पर दोस्तों आपको डुअल चैनल का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। जो मेमोरी कंट्रोलर है वो यहाँ पर दोनों रैम को सिंगल सिंगल चैनल पर ही ऑपरेट करेगा।
क्योंकि दोस्तों यहाँ पर डुअल चैनल के लिए प्रायोरिटी मतलब सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होती है वो ये होती है कि दोनों रैम का साइज बराबर होना चाहिए। अब यहाँ पर दोस्तों इससे हमको नुकसान क्या होगा? नुकसान दोस्तों ये होगा कि यदि दो रैम आपने लगाई हुई हैं और फिर वो सिंगल चैनल पर ऑपरेट हो रही हैं तो यहाँ पर उनकी बैंडविड्थ डाउन हो जाएगी, बैंडविड्थ आधी हो जाएगी। भले ही आपकी रैम का साइज बढ़ गया लेकिन बैंडविड्थ वहाँ पर कम हो जाएगी। अब बैंडविड्थ यदि डाउन हो जाती है तो यहाँ पर डेटा ट्रांसफ़र की स्पीड ऑटोमेटिकली स्लो हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर ये मेन रीजन होता है कि आप यहाँ पर यदि रैम लगा रहे हैं, दो रैम का यूज़ कर रहे हैं, तो वो डुअल चैनल पर ऑपरेट होनी चाहिए और उसके लिए दोस्तों यहाँ पर दोनों रैम का साइज इक्वल होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम सेकंड चीज़ की बात करें कि क्या हम यहाँ पर जो दोनों रैम का यूज़ कर रहे हैं, हम मान लेते हैं कि वो सेम साइज के हम यूज़ कर रहे हैं, तो क्या यहाँ पर उन दोनों के सेम ब्रांड होना भी ज़रूरी है? क्या एक ही कंपनी की दोनों रैम लगानी चाहिए? तो इसका आंसर दोस्तों ये है कि यदि आप अलग अलग कंपनी की दो रैम लगाएंगे तो डेफिनेटली वो चालू हो जाएगा कंप्यूटर, मेजोरिटी केसेस में चालू हो जाएगा, आपका कंप्यूटर वर्क भी करेगा। सो गाइस यहाँ पर भले ही आपने जो दो रैम लगाई हुई है वो सेम साइज की हैं, इक्वल साइज की हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर यदि वो अलग अलग ब्रांड की हैं, अलग अलग कंपनी की हैं, तो यहाँ पर दोस्तों एक जो मेजर प्रॉब्लम निकल के आती है वो होती है केस लेटेंसी। अब दोस्तों इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पर दोस्तों इसके बारे में आपको आगे आने वाली वीडियो से बताऊंगा, जहाँ पर दोस्तों मैं थोड़ी सी रैम के बारे में और डिस्कस करूँगा, जहाँ पर हम यहाँ फ्रिक्वेंसी और लेटेंसी के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि जो हम रैम लगाने वाले हैं वो सेम फ्रिक्वेंसी की होना चाहिए और साथ साथ सेम लेटेंसी की भी होना चाहिए, या फिर आप यहाँ पर अलग अलग फ्रिक्वेंसी अलग अलग लेटेंसी की रैम भी लगा सकते हैं। तो इसके बारे में हम आगे आने वाली वीडियोस में बात करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मेन प्रॉब्लम यही आती है, यदि आप अलग अलग ब्रांड की रैम लगाएंगे तो आपको वहाँ पर भी परफॉर्मेंस थोड़ी सी डाउन देखने को मिलेगी। तो अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग सोचें कि हमको करना क्या चाहिए। डेफिनेटली दोस्तों आपको यहाँ पर रैम की जो किट आती है वो परचेस करना चाहिए, क्योंकि जो किट आती है वहाँ पर आपको दो मॉड्यूल चार मॉड्यूल देखने को मिलते हैं। वो आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप दो मॉड्यूल ले सकते हैं, चार मॉड्यूल ले सकते हैं रैम के। और यहाँ पर दोस्तों वो दोनों मॉड्यूल जो होते हैं वो यहाँ पर वहाँ पर सर्टिफाइड होते हैं, वहाँ पर उनको प्रॉपरली टेस्ट करके किया मतलब टेस्ट किया जाता है कि वो दोनों मॉड्यूल आपस में बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। वहाँ पर वो दो दोनों मॉड्यूल होते हैं वो यहाँ पर सेम साइज के भी होते हैं और यहाँ पर सेम ब्रांड के भी हमको देखने को मिलते हैं। और उनको यदि आप अपने कंप्यूटर में लगाएंगे तो डेफिनेटली वो यहाँ पर डुअल चैनल पर चलेंगे और यहाँ पर दोस्तों बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आपको देंगे। सो आई होप गाइस आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि यदि आप अपने कंप्यूटर की मदरबोर्ड पर दो रैम स्टिक का यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों वो दोनों रैम स्टिक सेम साइज की होनी चाहिए और साथ ही साथ वो दोनों रैम स्टिक सेम ब्रांड की भी होनी चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को इन्फॉर्मेशन पसंद आएगी और वीडियो भी आपको जरूर से पसंद आया होगा। दोस्तों आज के बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरे वीडियो पसंद है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब सब कुछ कर दीजिए, साथ में बेल आइकन उस पर प्रेस कर दीजिए। आपसे मिलता हूँ दोस्तों मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।